ये कहानी एक ऐसी औरत के ऊपर आधारित है जिसका पति जंग में घायल हो जाता है और फिर वो अपनी पत्नी की पर्सनल ज़रूरतों को पूरा नहीं कर पाता, जिस वजह से वो औरत अपने ही नौकर के साथ अपनी ज़रूरतों को पूरा करती है। अब इसके बाद कहानी में आगे क्या होता है यह हम आज की इस एक्सप्लेनेशन में देखने वाले हैं। फिल्म का नाम है Lady Chatterley's Lover और ये फिल्म 2015 में रिलीज हुई थी। मूवी की शुरुआत में हम कुछ लोगों को देखते हैं जो कि एक खदान में काम कर रहे होते हैं। तभी अचानक वहाँ पर एक धमाका होता है और ओलिवर नाम का आदमी जो उस खदान में काम करता था वो उनकी मदद के लिए भागता है और लोगों को बाहर निकालता है, पर उनमें से टेडी नाम के एक आदमी की मौत हो जाती है और उसकी डेड बॉडी को उसके घर पहुंचाया जाता है। इसके बाद हम पार्टी में कोनी नाम की एक खूबसूरत लड़की को देखते हैं। तभी उसके पास एक आदमी आता है जिसका नाम क्लिफर्ड चैटरली था और वो बहुत अमीर था। कुछ देर तक बातें करने के बाद वो दोनों एक दूसरे से इम्प्रेस हो जाते हैं और साथ में डांस करने लगते हैं। लेकिन कोनी के दोस्त डंकन को ये बिल्कुल भी पसंद नहीं आता क्योंकि वो भी कोनी से प्यार करता था। अब इन दोनों की ये मुलाकात प्यार में बदल जाती है और वो दोनों एक दूसरे से शादी कर लेते हैं और शादी के वक्त वो दोनों ये कसम खाते हैं कि वो शादी के दौरान एक दूसरे से वफादार रहेंगे और कभी भी एक दूसरे का साथ नहीं छोड़ेंगे। अब उन दोनों की लाइफ बहुत ही अच्छी चल रही थी, लेकिन कुछ दिनों बाद क्लिफर्ड को सेना में जाना पड़ता है क्योंकि वो एक सोल्जर था। वहीं जंग के दौरान क्लिफर्ड घायल हो जाता है और उसे वापस घर भेज दिया जाता है। आज क्लिफर्ड घर आ रहा था और सभी लोग बहुत ही खुश थे और उसका वेलकम करने के लिए घर के बाहर खड़े थे। क्लिफर्ड को देख के कोनी बहुत खुश होती है, पर तभी हम देखते हैं कि जंग में घायल होने के बाद क्लिफर्ड के पेट के नीचे का हिस्सा पूरा पैरालाइज हो जाता है। अब क्लिफर्ड अपनी हालात से लाचार था और वो सबको थैंक यू बोल के घर के अंदर आ जाता है। वहीं कोनी क्लिफर्ड को जिंदा देखकर खुश तो हो रही थी, पर वो भी अंदर ही अंदर बहुत ही दुखी थी। उनकी खुशियों भरी जिंदगी में एक ऐसा मोड़ भी आएगा ये कभी किसी ने सोचा नहीं था। इसी बात से दुखी होकर क्लिफर्ड खुद को मारने की कोशिश भी करता है, पर तभी कोनी उसे रोक लेती है और वो उसे विश्वास दिलाती है कि वो हमेशा उसके साथ रहेगी। अब इसकी दूसरी तरफ हम ओलिवर को देखते हैं जो कि अपने मंगेतर को लेटर लिख रहा होता है। इस बार ओलिवर किसी खदान में काम नहीं कर रहा था, बल्कि इस बार वो जंग में था। कुछ दिनों बाद जब ओलिवर अपने घर आता है तो वो अपने मंगेतर को किसी और के साथ देख लेता है और वो उससे बिना मिले ही वहाँ से चला जाता है। कुछ दिनों बाद ओलिवर काम मांगने के लिए क्लिफर्ड के पास जाता है, पर जब क्लिफर्ड उससे बात कर रहा होता है तब उसे पता चलता है कि ओलिवर क्लिफर्ड के अंडर में ही जंग में काम कर रहा था। क्लिफर्ड उससे बहुत ही इंप्रेस होता है और वो उसे अपने पक्षियों का ख्याल रखने का काम देता है। अपाहिज होने की वजह से क्लिफर्ड अपने लिए एक गाड़ी खरीदता है और वो जब उसमें बैठकर घूमता है तो उसे ऐसा लगता है कि मानो उसके पैर वापस आ गए हैं। फिर एक दिन वो कॉनी के साथ ओलिवर के पास जाता है। ओलिवर जंगल में बने एक कॉटेज में रहता था और पक्षियों की देखभाल करता था। वहाँ पहली बार कोनी ओलिवर को देखती है। वहाँ से वापस आते वक्त कॉनी ओलिवर को इशारा देती है, पर ओलिवर उसे समझ नहीं पाता। अगले दिन एक मेड कोनी के पास आती है और उसे कहती है कि ओलिवर अपने शेड की चाबी मांग रहा है। इस पर कोनी खुद उसे चाबी देने के लिए उसके पास जाती है, पर जब वो ओलिवर के पास पहुंचती है तब ओलिवर उससे ठीक से बात नहीं करता और उससे बोलता है कि आपको ये तकलीफ उठाने की कोई जरूरत नहीं थी। कॉनी को भी ओलिवर के इस बिहेवियर पे गुस्सा आ जाता है और वो गुस्से में वहाँ से चली जाती है। अगले दिन ओलिवर कोनी को एक लेटर लिखता है जिसमें वो अपने बर्ताव के लिए उससे माफी मांगता है। इसके बाद कोनी फिर से उससे मिलने के लिए उसके कॉटेज में जाती है जहां ओलिवर अपनी शर्ट उतार कर काम कर रहा था। पर फिर जब कोनी उसके बदन को देखती है तो उसके भी तन बदन में आग लग जाती है। ये देखकर कोनी खुद को कंट्रोल नहीं कर पाती और वो ओलिवर के पास जाने लगती है, पर तभी ओलिवर भी उसे देख लेता है और अपनी शर्ट वापस पहन लेता है क्योंकि वो कोनी की इज्जत करता था। कोनी को वो जगह बहुत ही पसंद थी, इसीलिए वो ओलिवर को बोलती है कि मैं हर रोज यहाँ पर पेंटिंग करने आऊंगी। तभी ओलिवर उससे कहता है कि मैं ये जगह आपके लिए साफ कर दूंगा और मैं किसी और जगह चले जाऊंगा। कोनी उससे कहती है कि तुम्हें कहीं और जाने की जरूरत नहीं है, पर तुम मुझसे इतना भाग क्यों रहे हो। यहाँ कोनी ओलिवर से गुस्सा हो जाती है और वहाँ से जाने लगती है, लेकिन तभी बारिश आ जाती है, इसीलिए वो ओलिवर के साथ उसके कॉटेज में चली जाती है, जहाँ वो दोनों आग जलाकर खुद को गर्म करने लगते हैं। पर तभी ओलिवर वहाँ से उठ जाता है क्योंकि वो कोनी के इरादे समझ रहा था। कोनी उससे पूछती है कि तुम मुझसे दूर क्यों भाग रहे हो। तभी ओलिवर उससे कहता है कि मैं तुमसे दूर नहीं भाग रहा हूँ, बस मैं डर रहा हूँ क्योंकि अगर क्लिफर्ड को हमारे बारे में पता चल गया तो उसकी नौकरी चली जाएगी। अब क्योंकि ओलिवर ने कोनी को गर्म कर कर वापस ठंडा ही छोड़ दिया था, इसीलिए वो अपने घर वापस चली जाती है। एक दिन कोनी क्लिफर्ड को बोलती है कि मुझे बहुत अफसोस है कि हमारा कोई बच्चा नहीं है। तभी क्लिफर्ड कोनी को कहता है कि मैं बहुत ही कोशिश कर रहा हूँ और वो अपने बदन को ठीक करने के लिए उसे करंट के झटके देने लगता है। क्लिफर्ड दर्द से बहुत चिल्ला रहा था, पर जब आखिर में कोनी से उसका दर्द देखा नहीं जाता तो वो क्लिफर्ड को रोक देती है। क्लिफर्ड इस काम में नाकाम हो गया था, इसीलिए वो रोने लगता है। अब इसके अगले दिन कोनी एक जंगल में जाती है और वहाँ पर बैठकर एक डायरी पढ़ने लगती है, पर तभी उसे ओलिवर के काम करने की आवाज सुनाई देती है और वो तुरंत ही उसके पास चली जाती है, जहाँ पहुंचकर वो छोटे चूजों को देखती है और उनको देखकर रोने लगती है। उन बच्चों को देखकर वो अपने बच्चे को याद करती है जो शायद अब कभी भी पैदा नहीं हो पाएगा। अब कॉनी को रोता हुआ देखकर ओलिवर उसके पास आता है और उसे गले लगा लेता है। अब ओलिवर भी कॉनी को पसंद करने लगा था, इसीलिए उसे वो अपने साथ अपने कॉटेज में ले जाता है, जहां वो दोनों इंटीमेट होने लगते हैं। अब पूरा दिन कॉनी ओलिवर के साथ ही रहती है। तो जब शाम होने लगती है तो ओलिवर कोनी को उसके साथ उसके घर छोड़ने जाता है। जाने के वक्त कोनी ओलिवर से पूछती है कि तुमने ये जो किया है, क्या तुम्हें इसका कोई पछतावा है? जिस पर ओलिवर उसे बोलता है कि नहीं, मैं तुमसे प्यार करने लगा हूँ और तुम अब सिर्फ मेरी हो। उसी रात बहुत तेज तूफान आता है और बादल गरजने लगते हैं। ओलिवर को कोनी की बहुत याद आ रही थी, इसीलिए वो बहुत ज्यादा दारू पी लेता है। दूसरी तरफ कोनी की नींद भी उड़ जाती है और वो ओलिवर की याद में सो नहीं पाती। फिर वो खिड़की से ओलिवर के घर की रोशनी को देखती है और वो खुद को रोक नहीं पाती और दौड़ती हुई ओलिवर के पास चली जाती है, लेकिन उसे जाते हुए उसके घर की एक मेड देख लेती है। ओलिवर भी वहाँ कोनी का इंतजार कर रहा था और वो उससे कहता है कि मुझे नहीं लगा था कि तुम मुझसे मिलने आओगी। इस पर कोनी उससे कहती है कि मैं तुम्हें कभी भी अकेला नहीं छोड़ूंगी और वो दोनों फिर से वहाँ पर इंटीमेट होने लगते हैं। एक दिन क्लिफर्ड के घर पे एक पार्टी होती है जहाँ पर डंकन भी आया होता है। फिर क्लिफर्ड देखता है कि कोनी और डंकन साथ में डांस कर रहे हैं और उसे ये देखकर बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा। अगले दिन डंकन कोनी से कहता है कि तुम्हारे लिए तुम्हारे पति से ज्यादा इंपॉर्टेंट बच्चा पैदा करना है। कोनी हमेशा से एक बच्चा चाहती थी, इसलिए क्लिफर्ड को ऐसा लगता है कि वो डंकन के करीब जाने की कोशिश कर रही है, जिस पर कोनी बहुत ही गुस्सा हो जाती है। फिर क्लिफर्ड उससे कहता है कि उसे इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि तुम किसी और के साथ बच्चा पैदा कर लो, बस वो बच्चा मेरा होना चाहिए। अब इस बात से गुस्सा होकर कोनी ओलिवर के पास चली जाती है और उसके साथ इंटीमेट होने लगती है। एक दिन कोनी को पता चलता है कि वो प्रेग्नेंट है, तो वो इस बारे में क्लिफर्ड को बताती है। क्लिफर्ड ये सुन के बहुत ही खुश होता है और वो कोनी से उस आदमी का नाम पूछता है, पर कोनी उस आदमी का नाम उसे नहीं बताती।
एक दिन क्लिफर्ड ओलिवर से मिलने उसके पास जाता है और वो कोनी को भी अपने साथ चलने बोलता है। अब वो दोनों जा ही रहे होते हैं, पर तभी ओलिवर पीछे से आता है और वो कोनी को किस करने लगता है। अब ये दोनों किस कर ही रहे होते हैं, पर तभी क्लिफर्ड कोनी को आवाज लगाता है। दरअसल क्लिफर्ड की गाड़ी कीचड़ में फंस गई थी, पर तभी वहां पर ओलिवर आता है और वो उस गाड़ी को धक्का लगाने लगता है, पर इसी दौरान वो जोर जोर से खांसने लगता है। दरअसल वो जिस खदान में काम करता था उसकी वजह से उसके दोनों लंग्स खराब हो गए थे। अब फाइनली ओलिवर उसकी गाड़ी को कीचड़ से बाहर निकाल देता है और खांसता हुआ वहां से चला जाता है। उसके बाद कॉनी जब ओलिवर के पास आती है तो वो उसे गुस्से में बताता है कि जब बारह सालों तक उसने उसकी खदान में काम किया और अपने लंग्स खराब कर लिए और फिर उसे जंग के लिए फ्रांस भेज दिया गया। वो उसे कहता है कि मेरी लाइफ तुम्हारे जैसी नहीं है, इसलिए तुम अपने पति के पास वापस चली जाओ। अब एक दिन कोनी की मेड मिस बॉल्टर ओलिवर के कॉटेज में आती है, जहां उसे कोनी की डायरी मिलती है और उस डायरी को देखकर उसके समझ में आ जाता है कि कोनी के पेट में जो बच्चा है वो ओलिवर का है। एक दिन क्लिफर्ड आने वाले बच्चे की खुशी में अपने घर पर एक पार्टी रखता है, पर तभी वहां पर मिस बॉल्टर आती है और वो क्लिफर्ड को बता देती है कि कोनी के पेट में जो बच्चा है वो ओलिवर का है। पर जब कोनी क्लिफर्ड से मिलती है तो क्लिफर्ड उससे बहुत ही नाराज हो जाता है। फिर उसके बाद कोनी मिस बॉल्टर के पास जाती है और उससे पूछती है कि तुम्हें ये बात किसने बताई, पर इस पर मिस बॉल्टर उसे कुछ भी नहीं बताती। कोनी को ये लगने लगता है कि मिस बॉल्टर को ये बात शायद ओलिवर ने बताई होगी, पर तभी मिस बॉल्टर उसे बोलती है कि ओलिवर ने उसे कुछ नहीं बताया। अब इस पर कोनी रोने लगती है और वो उससे बोलती है कि मैं ओलिवर से बहुत ही प्यार करती हूँ। फिर उसके बाद मिस बॉल्टर रोने लगती है और कोनी के पास आकर कहती है कि जल्दी ओलिवर के पास जाओ वरना तुम्हारा पति उसे मार देगा। ये बात सुनने के बाद कोनी भागती हुई ओलिवर के कॉटेज में जाती है और वहाँ पर देखती है कि वहाँ पर कोई भी नहीं है। ये देखकर कोनी रोने लगती है, पर तभी वहाँ पर ओलिवर आ जाता है और उसे देखकर कोनी उसे गले लगा लेती है। इसके बाद हम देखते हैं कि कोनी क्लिफर्ड के घर पर आती है और वो उससे डिवोर्स मांगती है, पर क्लिफर्ड उसे मना कर देता है और ओलिवर को बुलाने के लिए बोलता है। पर फिर जब भी ओलिवर वहाँ पर आता है तो वो दोनों आपस में बहस करने लगते हैं। पर फिर फाइनली कोनी और ओलिवर क्लिफर्ड के घर को छोड़कर चले जाते हैं। उसके जाते वक्त क्लिफर्ड वहाँ पर आता है और वो कोनी को तलाक देने के लिए मान जाता है। अब कोनी और ओलिवर क्लिफर्ड से दूर चले जाते हैं और जिंदगी भर आपस में साथ रहते हैं और कुछ इसी तरह से ये फिल्म यहीं पर खत्म हो जाती है।